Hello everyone, welcome to my YouTube channel STUDY MK. STUDY MK में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं marks distributed after 40% syllabus reduction for class 11th and 12th। Class 11th and 12th के लिए 40% सिलेबस में जो रिडक्शन हुई है उसका जो एग्ज़ाम में वेटेज है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम डिस्कस करते हैं 40% रिडक्शन का क्या मीनिंग है। तो चलिए डिस्कस करते हैं। क्लास 11th एंड 12th में मेडिकल सेक्शन में 70 मार्क्स का जो एग्ज़ाम होता है वो थ्योरी पेपर में से होता है, जो कि physics, chemistry, bio, EVS and physical education subjects related होते हैं। उसमें 70 मार्क्स जो है वो थ्योरी पेपर होता है। अब 70 मार्क्स जो हैं, जो क्वेश्चन पेपर होगा 70 मार्क्स का, उसमें से अटेम्प्ट करने हैं 42 मार्क्स। आपको 42 मार्क्स का अटेम्प्टेशन उसमें करना है। जो 42 मार्क्स आप उसमें अटेम्प्ट करोगे, 42 अटेम्प्टेशन वो इक्वलेंट होगा 70 मार्क्स के, और जो 35 अटेम्प्टेशन होगी वो होगी 58 मार्क्स के। सिमिलरली 30 अटेम्प्टेशन आपकी होगी 50 मार्क्स के बराबर, 25 अटेम्प्ट करते हो तो 41 मार्क्स के बराबर, 20 अटेम्प्ट करते हो तो वो 33 मार्क्स के बराबर होगा। इसी तरह से इस रूल को फॉलो करते हुए अगर आप 70 मार्क्स क्वेश्चन पेपर में से 15 अटेम्प्ट करते हो, यानी कि 15 मार्क्स का अटेम्प्ट करते हो, तो आपके वो मार्क्स होंगे वो 25, 25 मार्क्स काउंट किए जाएंगे, वो आपके पास मार्क्स होंगे। I hope ये आपको समझ आया होगा, थ्योरी सेक्शन आपको समझ आया होगा किसी, किस तरह से आप अटेम्प्ट करोगे और कितने मार्क्स आपको मिलेंगे। तो इसके लिए आप वीडियो को पॉज करके अच्छी तरह से समझ सकते हैं। तो चलिए अब हम डिस्कस करते हैं वो एग्ज़ाम्स, वो पेपर जो 100 मार्क्स के होंगे वो होंगे English and math. English and math section में जो 100 मार्क्स का पेपर होगा उसमें से आपको अटेम्प्ट करने हैं 60 मार्क्स। 60 मार्क्स अटेम्प्टेशन जो आपकी होगी वो काउंट की जाएगी 100 मार्क्स। ये देखिए 60 attemptation will be equal to 100 marks. अगर आप 55 अटेम्प्ट करते हो तो वो काउंट होंगे 91 मार्क्स।
इसी तरह से 50 अटैम्प्ट जो होगी वो 83 के बराबर होगी, 40 अटैम्प्ट होगी वो 66 मार्क्स के बराबर होगी। तो अगर आप लास्ट में 20 अटैम्प्ट करते हो, यानी कि आउट ऑफ 100 क्वेश्चन में से अगर आप सिर्फ 20 अटैम्प्टेशन करते हो तो वो इक्वलेंट हो जाएगा 33 मार्क्स के बराबर, यानी कि वो आपके पास मार्क्स होंगे। जैसे आप पहले 100 में से 33 का अटेम्प्ट करते थे वो पास मार्क्स हुआ करते थे, अब आपको आफ्टर रिडक्शन 40% आपको 20 अटेम्प्टेशन करनी है तो आपके वो इक्वलेंट काउंट किए जाएंगे 33 मार्क्स और वो आपके होंगे पास मार्क्स। I hope ये आपको समझ आया होगा कि 40% रिडक्शन के बाद आपको किस तरह से अटेम्प्टेशन करनी है और वो कितने मार्क्स के बराबर होगा। अगर आप चाहते हो कि इससे रिलेटेड और भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए होगी तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंच जाए। Thanks for watching.